An elementary school classroom in slum, जिसे लिखने वाले stephenspender है। यह पोएम जो है वह हमारे सामाजिक अन्याय के बारे में बताती है, साथ ही साथ लोगों के साथ उनके जाति, धर्म और पैसों के अनुसार किस तरह से भेदभाव किया जाता है उसके बारे में भी बताती है। अगर हम बात करें पोएट stephenspender के बारे में तो उनका जन्म 1909 में हुआ था और 1995 में उनका देहांत हो गया था। वह एक इंग्लिश पोएट और एसेइस्ट थे जिन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी की डिग्री छोड़ दी थी और 1930 में वह बर्लिन चले गए थे। उनका राजनीतिक में बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी था, इसलिए वह एक समाज सुधारक और शांतिवादी व्यक्ति बन गए। उनके द्वारा लिखी गई बुक्स है poems of dedication, the age of being, the creative element, the struggle of modern और उनकी ऑटोबायोग्राफी वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड जो कि 1951 में पब्लिश हो गई थी। तो यह है हमारा पोएट का बारे में कुछ खास जानकारी। आप चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की poem. Far far from gusty waves these children's face. Gusty का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग, तेज। तो बोला जाता है दूर, बहुत दूर, इन बच्चों का जो चेहरा जो है वह समुद्र के लहरों से बहुत दूर है। मतलब जिन बच्चों के बारे में slum, जिन झोपड़ी में रहने वाले बच्चों के बारे में बात किया जा रहा है, उन्होंने कभी भी समुद्र को नहीं देखा है। Like rootless weeds the hair torn around their polars. अब यहाँ पे रूटलेस वीड्स क्या हो गया? देखिए वीड्स का मतलब होता है वैसे अनचाहे पौधे जो हमारे फसल के साथ लग जाते हैं। तो इन बच्चों को बोला जा रहा है कि ये रूटलेस वीड्स है, मतलब इनकी चाह किसी को भी नहीं है, इन्हें बस जन्मा दिया गया और छोड़ दिया गया है। इनके जो बाल जो है वह उनके चेहरों पे आ रहे हैं और इनका चेहरा कैसा है तो पीला पड़ा हुआ है, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। अब यहाँ पे कुछ बच्चों के बारे में बताया जाएगा। The tall girl with her weighted down head. यहाँ पे एक लंबी सी लड़की है जिसने अपना सिर झुकाया हुआ है क्योंकि उसे शर्म आ रही है अपनी स्थिति पे। The paper seeing boy with red eyes. और यहाँ पे एक बच्चा है जो पन्ने के जितना पतला है और उसकी आंखें चूहे की आंखों की तरह लाल है। The stunt unlucky hare of twisted bones. और यहाँ पे एक अविकसित बच्चा है जिसके शरीर की हड्डियाँ जो है वो टेढ़ी है। Reciting a father's scarlet disease his lesson from his desk. और वह क्या कर रहा है, उसे वह बीमारी उसके पिता से मिली है और वह उस बीमारी के साथ क्या कर रहा है, उसे कुछ याद करने को दिया गया है तो वह अपने डेस्क पे याद कर रहा है। At back at the dim class one unnoted sweet and young his eyes lived in a dream of a square games in tree room other than this. अब वहाँ पे पीछे में एक बच्चा जो है वो बैठा हुआ है जिस पे किसी की भी नज़र नहीं पड़ रही है। वह बहुत ही ज़्यादा छोटा, मासूम और प्यारा है। वह सपनों में खोया हुआ है गिलहरियों के साथ गेम खेलने के लिए उनके रूम में, जिस पेड़ पे उन्होंने अपना घर बनाया वहाँ रहने के लिए, और इस रूम में ना रह करके वह बाहर के बारे में सोच रहा है।
On sour cream walls donations. अब यहाँ पे एक दरवाज़ा है, दीवार है, तो उस दीवार पे क्या है, बहुत सारे तस्वीर बनाए गए हैं क्योंकि वहाँ पे डोनेशन दिया गया है। पहला तस्वीर क्या हो गया, शेक्सपियर्स हेड, शेक्सपियर का फोटो बना हुआ है। दूसरा है cloudless at dawn, Sevilla's doom riding all cities. तो दूसरा तस्वीर में क्या हो गया कि सूरज जो है वह अस्त होने वाला है और वह पूरे पूरे शहर में फैला हुआ है। बैलेड फ्लावरी टायरोलिस वैली, और यहाँ पे क्या टायरोलिस वैली के बारे में बताया गया है जो कि ऑस्ट्रिया के अल्पाइन माउंटेन में है। तो यहाँ पे टायरोलिस वैली के बारे में बताया जा रहा है जहाँ पे घंटी है और बहुत सारे फूल है, उसकी भी तस्वीर वहाँ पे बनी हुई है। Open handed map awarding the world's its world, और वहाँ पे एक मैप बनाया गया है जहाँ पे एक दुनिया को दूसरी दुनिया के साथ दिखाया गया है, मतलब पूरे की पूरी दुनिया का वहाँ पे नक्शा बनाया गया है, अलग अलग देशों के बारे में बताया गया है। And yet for these children this window not this map, और इन बच्चों के लिए क्या है, वह मैप उनकी दुनिया नहीं है, उनकी दुनिया क्या है, उन खिड़कियों के बाहर, वह slum में उनकी दुनिया है, झोपड़पट्टी में उनकी दुनिया है। Their world where all their futures painted with a fog, मतलब उस खिड़की के बाहर उनकी दुनिया है जहाँ पे उनकी दुनिया को जो है वह रंग दिया गया है हल्के रंगों से, धुंधले रंग से, मतलब उनकी ज़िंदगी जो है वह अंधकार में है। A narrow street sealed in with a lead sky, lead जो है वह एक तरह का एलिमेंट होता है जो कि बहुत ज़्यादा भारी होता है। तो बोला जा रहा है इस लाइन में कि बहुत ही पतली गलियों में उनका आसमान जो है वह अंधकार में है और बंद है। मतलब यहाँ पे बताया जा रहा है कि जहाँ पे वह बच्चे रह रहे हैं उनकी ज़िंदगी उस झोपड़पट्टी में बर्बाद हो रही है, उनका कोई भी भविष्य नहीं है। Far far from rivers caves and star of words, क्योंकि वह जो झोपड़पट्टी में रहने वाले बच्चे हैं वह नदियों से, केव्स से और दुनिया भर के शब्दों से, अलग अलग तरह के शब्दों से दूर है। आगे के लाइन में बताया जाता है श्योरली शेक्सपियर is wicked, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि शेक्सपियर क्या है, बुरा है। The map a bad example with ships and suns and love tempting them to steal, और जो मैप जो बनाया गया है वो बहुत ही बुरा उदाहरण है क्योंकि वहाँ पे जो शिप्स दिए गए हैं, जितनी भी चीज़ें बताई गई है वह बच्चों को ललचाती है चोरी करने के लिए। For lives then slowly turns in their cramped holes from fog to endless night, क्योंकि जिस जगह पे वह रह रहे हैं, भीड़ भड़ाके वाले घर में रह रहे हैं, जहाँ पे उनकी ज़िंदगी जो है ख़राब है और शायद अनंत काल तक उनकी ज़िंदगी ऐसे रहेगी, तो यह जो मैप जो है वो उन्हें ललचा रहे हैं बुरा काम करने के लिए। ऑन their slag हिप्स, उनके कमज़ोर शरीर में, these children wear skins peeped through by bones and spectacles of steel with mended a glass. और ये जो बच्चे हैं जिस कपड़े को पहनते हैं तो उन कपड़ों से उनकी हड्डियाँ नज़र आती है, वह इतना ज़्यादा पतले हैं और उनका जो चश्मा जो है वह स्टील का बना हुआ है, जिसे बहुत, और उसमें जो शीशा लगाया गया है उसे बहुत बार बनाया गया है, मतलब उनके चश्मे टूटे हुए। Like bottle bits on stones, जैसे कि एक बोतल में क्या किया गया है, पत्थर को लगा दिया गया है, जैसा कि आप पिक्चर से देख पा रहे होंगे, टूटा हुआ चश्मा। Of all their times and space are foggy slum, क्योंकि उनका जितना भी समय है वह उस झोपड़पट्टी में गुजरा जा रहा है। So blot their map with slums as big as doom, तो एक काम करो, वह जो मैप है उसमें एक बड़ा सा निशान लगा दो जिसमें इन बच्चों का slum जो झोपड़पट्टी है वह भी दिखे, और कितना बड़ा लगा दो तो एज अ डूम, मतलब इतना बड़ा लगा दो कि दुनिया का अंत हो रहा है, सर्वनाश हो रहा है। इसका मतलब यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर उस मैप में उन बच्चों का जो slum एरिया है, जो झोपड़पट्टी बना दिया जाएगा, तो क्योंकि झोपड़पट्टी में रहने से उन बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, उनका विनाश होगा, तो इसी तरीके से मैप में भी इस बात को दिखा दीजिए। Unless governor inspector visits, this map becomes their window and these windows that shut upon their lives like a catacombs. और जब तक कि कोई गवर्नर, कोई इंस्पेक्टर या फिर कोई देखने वाले नहीं आते हैं, यह मैप उनका खिड़की बन जाएगा। मतलब इस मैप में जितनी भी दुनिया भर की चीज़ें हैं, बच्चों को उनसे अवगत कराना है, क्योंकि बच्चों का जो मैप है, मतलब उनकी जो झोपड़पट्टी वाली ज़िंदगी है, वह क्या कर रही है, उनकी ज़िंदगी को बर्बाद कर रही है। जिस तरह से एक कैटाकॉम्ब होता है, कैटाकॉम्ब क्या हो गया, तो ज़मीन के अंदर जितने भी मरे हुए लोगों के अवशेष रहते हैं वही कैटाकॉम्ब होता है। Break O break open till they break the town. तब क्या बोल रहे हो, तोड़ो इस झोपड़पट्टी को तोड़ो, और तब तक तोड़ते रहो जब तक यह टाउन से, नगर से न मिल जाए। And show the children the green field, और बच्चों को हरे भरे गार्डन्स दिखाओ, जगह दिखाओ, खाली जगह दिखाओ। And make their world run azure on gold sand, और उन्हें कहाँ पे दौड़ाओ, तो खुले आसमान में, रेतीले बीच में दौड़ाओ। And let their tongue run naked into books the white and green leaves, और उनके ज़ुबान को चखने दो, क्या किताबों को चखने दो, किताब का ज्ञान लेने दो, उन्हें भी जो है वो प्रकृति से रूबरू होने दो, साफ जगह पर रहने दो। कब तक वह झोपड़पट्टी में रहते रहेंगे। एंड ग्रीन लीव्स ओपन, और खुले एरिया में रहने दो, बगीचे में रहने दो। History there whose language is the sun, इतिहास उन्हीं का होता है जिनकी ज़ुबान सूर्य होती है, सन होती है। क्योंकि सन के साथ क्या है कि सन अपना सारा काम सही समय पे करता है, और जो सूरज के साथ कदम से कदम मिला के चलता है उसकी ज़िंदगी बेहतर होती है। तो इस पोएम में यह बताया गया है कि बहुत सारे बच्चे जो है वह झोपड़पट्टी में रहते हैं, और झोपड़पट्टी में रहने के कारण उनकी ज़िंदगी जो है वह बेरंग हो जाती है, ना उन्हें सही ढंग से खाने को मिलता है, ना उसे सही ढंग से पीने को मिलता है, उन्हें उन झोपड़पट्टी से भी जल्दी बाहर निकलने को नहीं मिलता है। तो जब तक उन बच्चों को उन झोपड़पट्टी से बाहर नहीं निकाला जाएगा, साथ ही साथ उन्हें जो है वह इस सुंदर दुनिया से अवगत नहीं कराया जाएगा, वह उस झोपड़पट्टी में जन्मेंगे, वहीं पे बड़े होंगे और वहीं पे मरेंगे। लेकिन अगर उन बच्चों को झोपड़पट्टी से बाहर निकाला जाएगा तो उनकी ज़िंदगी बेहतर होगी। और इसी के साथ हमारी आज की पोएम भी खत्म होती है।